नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fire Safety Academy में। आज इस वीडियो का टॉपिक है क्रेन एंड Lifting Safety. इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्रेन से लिफ्टिंग एक्टिविटी करते समय कौन-कौन से खतरे हो सकते हैं और क्या-क्या safety Precautions लेने चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले जानेंगे कि क्रेन का इस्तेमाल कहाँ पे और किस पर्पज़ के लिए किया जाता है। तो क्रेन का ज़्यादातर इस्तेमाल बड़ी-बड़ी industries, construction sites, manufacturing unit, warehousing या फिर जो पोर्ट्स होते हैं वहाँ पे मटेरियल्स को लोड करने के लिए, अनलोड करने के लिए, शिफ्ट करने के लिए तथा हैवी इक्विपमेंट्स को उठाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब आगे वीडियो में हम जानेंगे क्रेन का इस्तेमाल करते समय, लिफ्टिंग एक्टिविटी करते समय कौन-कौन से खतरे हो सकते हैं। सबसे पहला खतरा हो सकता है फॉलिंग ऑफ लोड। जो मटेरियल हम उठा रहे हैं, शिफ्ट कर रहे हैं, लोड अनलोड कर रहे हैं, उसके गिरने का खतरा हो सकता है। जो लोड क्रेन के द्वारा उठाया जा रहा है उसके आसपास के जो एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज़ है उससे टकराने का खतरा हो सकता है, या फिर लोड के एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर के बीच में किसी के दबने का खतरा होता है। क्रेन के पलटने का खतरा हो सकता है। ज़्यादा तेज़ हवा है तो ये भी एक खतरा हो सकता है। क्रेन का इस्तेमाल करते समय ऑपरेटर से प्रॉपर कम्युनिकेशन बना के ना रखना और ऑपरेटर को सही सिग्नल ना मिलने पे वहाँ पे खतरा उत्पन्न हो सकता है। खराब मौसम में काम करते समय या फिर रात में काम करते समय जहाँ पे लाइटिंग की व्यवस्था सही नहीं है वहाँ पे पुअर विजिबिलिटी की समस्या हो सकती है। ज़मीन के नीचे की जो अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है जैसे कि पावर लाइंस या फिर पाइप लाइंस, इनको डैमेज होने का खतरा हो सकता है। सभी क्रेन्स का एक निर्धारित सेफ वर्किंग लोड होता है जहां तक वेट वो उठा सकता है। अगर उससे ज़्यादा का वेट उठाया जाता है तो ओवरलोडिंग के चांसेज हो सकते हैं। क्रेन से मटेरियल को उठा के हवा में सस्पेंड कर देना, छोड़ देना भी एक खतरा होता है। रिगर के द्वारा लोड की सही स्लिंगिंग न करने से वहाँ पे लोड के गिरने का खतरा हो सकता है। जो लोड उठाया जाना है अगर उसे सही तरीके से सिक्योर नहीं किया गया या फिर जो लोड है उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी सेंटर में नहीं है तो ऐसे लोड को उठाते समय सही अगर तरीकों का और लिफ्टिंग गियर्स का इस्तेमाल नहीं किया गया तो ये खतरनाक हो सकता है। ऑपरेटर की गलती से भी कुछ तरीके के खतरे उत्पन्न हो सकते हैं। नेक्स्ट हैजर्ड है इम्प्रॉपर लोड रेटिंग। अगला हैजर्ड है एक्सेसिव स्पीड। सभी वर्क प्लेस पे एक निर्धारित स्पीड लिमिट होती है, अगर उससे ज़्यादा स्पीडिंग की जाती है तो वहाँ पे कोलिजन का या फिर पलटने का खतरा हो सकता है। मटेरियल शिफ्टिंग के दौरान अगर ऑपरेटर को सही हैंड सिग्नल नहीं मिल रहे हैं तो वहाँ पे भी खतरा उत्पन्न हो सकता है। क्रेन्स के जितने भी पार्ट्स हैं, स्पेशली जो रोटेटिंग पार्ट्स हैं, मूविंग पार्ट्स हैं, वो अनगार्डेड होना, क्रेन का इस्तेमाल से पहले सही तरीके से इंस्पेक्शन ना किया जाना या फिर उसका सही तरीके से मेंटेनेंस नहीं होना, जिससे क्रेन में ऑयल लीक होना या फिर इक्विपमेंट फेलियर्स का चांस हो सकता है। जिस जगह पे क्रेन का इस्तेमाल कर रहे हैं उस क्रेन का स्विंग रेडियस जो होगा वो अनगार्डेड होना, वर्कप्लेस पे काम करते समय ओवरहेड पावर लाइंस के कांटेक्ट में आने का खतरा, मटेरियल उठाते समय आउटरिगर इस्तेमाल ना करने से क्रेन के पलटने का खतरा, अगर क्रेन के ऑपरेटर केबिन का विंडो टूटा हुआ है या फिर क्रैक है या फिर जो उसका साइड व्यू मिरर होता है वो मिसप्लेस है या फिर टूटा हुआ है तो पुअर विजिबिलिटी से एक्सीडेंट होने के चांसेज हो सकते हैं। क्रेन का एग्जॉस्ट सिस्टम अगर सही नहीं है तो बहुत ज़्यादा नॉइज प्रोड्यूस करेगा और साथ ही स्पार्क निकल के फायर होने के चांसेज हो सकते हैं।
क्रेन पर चढ़ने उतरने के लिए स्टेप्स का ना होना या फिर जो वॉकवेज बने होते हैं वहाँ पे गार्ड रेल नहीं होना, इससे गिरने का खतरा हो सकता है। बूम एंगल इंडिकेटर का नहीं होना, अनइवन सरफेस यानी कि उबड़ खाबड़ ज़मीन पे क्रेन का प्लेसमेंट करना क्रेन के पलटने के चांसेज हो सकते हैं। अब आगे वीडियो में हम safety Precautions के बारे में देखेंगे। सबसे पहले आपको अपने काम के हिसाब से आपका जो मटेरियल है उसका लोड कितना है उसके हिसाब से आपको क्रेन सेलेक्ट करना है। काम शुरू होने से पहले वर्क परमिट लेना है और जितने भी लोग उस एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं उन सब के लिए टूल बॉक्स टॉक कंडक्ट करना चाहिए। काम शुरू होने से पहले जहाँ पे क्रेन की प्लेसमेंट करने वाले हैं वहाँ के मिट्टी और ग्राउंड की कंडीशन चेक की जानी चाहिए। अगर एक या एक से ज़्यादा क्रेन का इस्तेमाल किया जाना है तो रिस्क असेसमेंट किया जाना चाहिए। क्रेन और क्रेन ऑपरेटर से रिलेटेड सारे डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाने चाहिए, जैसे कि third party certificate, registration, insurance, crane का पीयूसी यानी कि पॉल्यूशन सर्टिफिकेट और ऑपरेटर का ड्राइविंग लाइसेंस इत्यादि। क्रेन का इस्तेमाल करने से पहले उसके आउटरिगर पूरी तरीके से एक्सटेंडेड होने चाहिए और ये ध्यान रखना है कि कोई भी मैनहोल है या फिर ट्रेंच है, कोई एक्सकेवेशन का एरिया है, उससे कम से कम एक मीटर की दूरी पे वो आउटरिगर स्टेबल होने चाहिए। सभी क्रेन्स का एक सेफ वर्किंग लोड होता है, उससे ज़्यादा लोड नहीं उठाना चाहिए। जो क्रेन का निर्धारित लोड है उतना ही लिफ्ट या शिफ्ट करना चाहिए। खराब मौसम के दौरान अगर बहुत ज़्यादा तेज़ हवाएं चल रही हो या फिर बारिश हो रही हो तो ऐसे टाइम पे क्रेन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। ऐसे में क्रेन की स्टेबिलिटी और पुअर विजिबिलिटी की समस्या हो सकती है। क्रेन का जो भी स्विंगिंग रेडियस है उसको पूरा बैरिकेड कर देना चाहिए और उसके अंदर किसी भी अनऑथराइज पर्सन की एंट्री बैन होनी चाहिए। उसके अंदर सिर्फ ट्रेंड और सर्टिफाइड रिगर्स और सुपरवाइजर की एंट्री अलाउड होनी चाहिए। जितने भी रिगर्स और सिग्नल मैन होंगे उन सबको रिफ्लेक्टिव जैकेट पहनना चाहिए, जिससे कि ऑपरेटर को उन्हें देखने में आसानी हो। क्रेन ऑपरेटर को सिर्फ एक रिगर के द्वारा सिग्नल दिया जाना चाहिए। किसी मटेरियल को शिफ्ट करते समय कम से कम दो टैगलाइन का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। टैगलाइन को गाइडलाइन के नाम से भी जानते हैं, जिसकी सहायता से मटेरियल को स्टेबल रखने में मदद मिलती है। हवा में सस्पेंडेड लोड के नीचे किसी भी आदमी की एंट्री अलाउड नहीं होनी चाहिए, चाहे वो रिगर हो, सुपरवाइजर हो। क्रेन में रिवर्स हॉर्न होना चाहिए। जितने भी लिफ्टिंग अप्लायंसेज हैं जैसे कि wire rope slings, web slings, D shackles, chain block, इन सब का थर्ड पार्टी सर्टिफिकेट होना चाहिए और इनको इनके सेफ वर्किंग लोड से ज़्यादा लोड पे इस्तेमाल नहीं करना है। अगर कोई लिफ्टिंग टूल्स या टैकल्स डैमेज है या फिर एक्सपायर है तो उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उसको निकाल के अलग रख देना चाहिए। क्रेन के मेन और एक्सिलरी हुक में safety लैच जरूर होना चाहिए। क्रेन का इस्तेमाल करने से पहले ये इंश्योर करना है कि वहाँ पे कोई हाइड्रोलिक लीक तो नहीं है, सिलेंडर से कोई लीक तो नहीं है या फिर कोई एबनॉर्मल वॉइस तो नहीं आ रही है। ये इंश्योर करना है कि जो ऑपरेटर का केबिन होगा उसमें कोई ब्लाइंड स्पॉट नहीं होना चाहिए, यानी कि जो ऑपरेटर है वो चारों तरफ क्लियरली देख सके।
जो काम करने वाले वर्कर्स हैं, रिगर्स हैं, सुपरवाइजर्स हैं या फिर ऑपरेटर्स हैं, उनको प्रॉपर पीपीई का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे कि hard hat, reflective jackets, gloves और safety शूज़। क्रेन का इस्तेमाल करते समय ओवरहेड पावर लाइंस का विशेष ध्यान रखना चाहिए, इनसे मिनिमम सेफ डिस्टेंस मेंटेन करना चाहिए। बड़ी क्रेन्स का जो काउंटर वेट होता है या फिर उनका जो रोटेशन रेडियस होता है वो सही तरीके से बैरिकेड होना चाहिए और उसमें किसी की भी एंट्री अलाउड नहीं होनी चाहिए सिवाय रिगर के और सुपरवाइजर और ऑपरेटर के। अगर कोई क्रिटिकल लिफ्ट एक्टिविटी की जाने वाली है तो उसके लिए पहले से रिटर्न में लिफ्ट प्लान होना चाहिए। क्रेन के ऊपर जो उसका सेफ वर्किंग लोड है वो बड़े बड़े बोल्ड अक्षरों में मेंशन होना चाहिए। क्रेन का इस्तेमाल करने से पहले ये ध्यान रखना है कि वो आउटरिगर्स उसके फुली एक्सटेंडेड हैं और पैड के ऊपर लिफ्ट किए हुए हैं। स्लिंग और रोप का इस्तेमाल करते समय उन्हें विजिबली इंस्पेक्ट करना है, उनमें किसी भी तरीके का कोई डैमेज नहीं होना चाहिए। अगर डैमेज है तो उनका इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। क्रेन को जहां भी प्लेस करके काम करना है वो ग्राउंड एरिया उबड़ खाबड़ नहीं होना चाहिए, लेवल में होना चाहिए। क्रेन के ऑपरेटर केबिन में फायर एक्सटिंग्विशर मौजूद होना चाहिए। क्रेन का इस्तेमाल करने से पहले यह ध्यान रखना चाहिए कि ए एस एल I यानी कि automatic safe load indicator, boom limit switch and boom angle indicator crane पे मौजूद होना चाहिए और वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए। किसी सामान या मटेरियल को खींचने के लिए या ड्रैग करने के लिए क्रेन का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। क्रेन के साइड से कोई भी मटेरियल लोडिंग या अनलोड नहीं करना चाहिए, इससे कि क्रेन के पलटने के चांसेस हो सकते हैं। क्रेन पे लोड उठा के कहीं भी मूवमेंट नहीं करना चाहिए, राइड नहीं करना चाहिए। जितने भी क्रेन ऑपरेटर्स हैं, रिगिंग सुपरवाइजर्स हैं और रिगर्स हैं, उन सबके पास थर्ड पार्टी सर्टिफिकेट होना चाहिए। जितने भी लिफ्टिंग इक्विपमेंट्स, टूल टैकल्स या फिर क्रेन्स होते हैं, इन पे कलर कोडिंग होनी चाहिए। अगर आपको कलर कोडिंग नहीं पता है तो मैं संक्षेप में बता देता हूँ। कलर कोडिंग क्वार्टरली निर्धारित कलर्स होते हैं, जिससे कि इक्विपमेंट्स का इंस्पेक्शन करने के बाद उन्हें उसी कलर में पेंट कर दिया जाता है, जिसे कोई भी आसानी से देख के पता कर सकता है कि हाँ, ये इक्विपमेंट्स कब इंस्पेक्ट किया गया था। वैसे तो सभी क्रेन्स का एक सेफ वर्किंग लोड होता है, लेकिन कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिसमें वो सेफ वर्किंग लोड से भी नीचे काम करना पड़ता है, यानी कि जो क्रेन का सेफ वर्किंग लोड है वो कम हो सकता है। तो ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं वो देखते हैं। अगर क्रेन को लेवल सरफेस पे नहीं प्लेस किया गया है तो क्रेन का जो सेफ वर्किंग लोड है वो घट सकता है। ज़्यादा तेज हवा चल रही हो, अगर क्रेन के आउटरिगर्स का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा हो और वो पहिए पे खड़े हों तो उसके सेफ वर्किंग लिमिट जो है वो कम हो जाएगा। क्रेन में अगर हम किसी तरीके का कोई अटैचमेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई एक्सटेंशन या फिर जिप्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका सेफ वर्किंग लोड कम हो सकता है। क्रेन के सेफ वर्किंग लोड का ध्यान रखते हुए ये भी ध्यान में रखना है कि जो हम टूल्स और टैकल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, जो वायर रोप, स्लिंग्स और लिफ्टिंग डिवाइसेस का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनका सेफ वर्किंग लोड भी मटेरियल के हिसाब से होना चाहिए, नहीं तो इनके डैमेज होकर टूट के गिरने के चांसेस हो सकते हैं। तो ये थे कुछ फैक्टर्स जिससे कि जो क्रेन का सेफ वर्किंग लोड है वो कम हो सकता है इन फैक्टर्स के हिसाब से।
तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि क्रेन का इस्तेमाल करते समय, लिफ्टिंग एक्टिविटी करते समय कौन-कौन से खतरे उत्पन्न हो सकते हैं और क्या-क्या safety प्रिकॉशंस लेने चाहिए। अगर आपको लगता है कि कोई पॉइंट इस वीडियो में छूट गया है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, बी हैप्पी, जय हिंद।